नमस्कार बच्चो आज हम सीखेंगे और नंदर के बारे में कि और नंदर होते क्या हैं तो और नंदर के बारे में सीखने के लिए मैं एक छोटी सी गेम आपको खिलाने जा रहा हूँ आप इसको ध्यान से देखेगा और सीखेगा मेरे पास यहां पर कुछ कंचे हैं इन कंचों में से मैं कुछ कंचे इस छोटी कतोरी में डाल रहा हूँ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो कंचे मैंने इसमें डाल ले हैं कितने कंचे डाले हैं? नो अब आप ध्यान से देखना जैसे हमने इवन नंबर का खेल खेला था, वैसे हम इसमें दो, दो के जोड़े बनाएंगे कितनो के? दो, दो कंचों के तो मैंने यहां से सबसे पहले यह दो कंचे उठाए और इसको तोरी में डाल दिये फिर मैंने दो कंचे उठाए इसको तोरी में डाल दिये फिर से मैंने दो कंचे उठा दे, इसको टोरी में डाल दिये अब मेरे पास यहां दो कंचे नहीं बचे कितने कंचे बचे, सिर्फ एक इसका मतलब, यह जो हमारी शुरू में संख्या थी नो, वह समसंख्या नहीं है क्योंकि हमने कहा था, समसंख्या वो है, जहां एक भी न बचे लेकिन यहां तो एक कंचे बचा है इसका मतलब, यह समसंख्या नहीं है और अगर यह समसंख्या यानि इवन नमबर नहीं है तो यह कैसा नमबर है, और नमबर इसका मतलब, हमारा जो संख्या हमने ली थी जितने कंचे हमने लिये थे 9 वे कैसी संख्या है odd number है अभी मैं इसमें कुछ और कंचे डाल रहा हूँ 10, 11, 12, 13, 14 15 कंचे बने इसमें डाले हैं आईए फिर से वही गेम दुबारा खेल के देखते हैं कि 15 जो है यह एक odd number है या even number है क्या करना है बच्चों बड़ा असान है दो कंचे लिए इसकटोरी में डाले फिर से दो कंचे लिए इसकटोरी में डाले फिर से दो कंचे लिए इसकटोरी में डाले दो कंचे फिर से दो कंचे फिर से दो कंचे और फिर से दो कंचे और यहां कितने कंचे बचें? एक यदि यहां एक भी कंचा नहीं बचता तो हम कहतें कि यह एक even नमबर है लेकिन यहां पर तो एक कंचा बचा है इसका मतल़ जो हमने आप कंचो की संख्या ली थी पंद्रा, वे संख्या कैसी है? और नमबर है तो हमने सेखा 9 वो भी और था और 15 वो भी और था अब हम एक और संख्या लेकर देखते हैं अब मैंने यहाँ पर कंचे लिया है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस और 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 कंचे अब मैंने यहाँ लिया है ठीक है बच्चो अब फिर से वह दो कंचे फिर से दो कंचे फिर से दो कंचे दो कंचो का जोड़ा बनाना बच्चे जादा नहीं कम दो कंचे यहाँ फिर से दो कंचे और देखो यहाँ पर एक कंचा बच गया इसका मतलब कितने कंचे लिये थे हमने अभी स्तारा तो स्तारा भी क्या है एक और नंबर है क्य क्यों कि दोदों के जोडों में यह पूरा नहीं आया दोदों के जोडों में यह पूरा नहीं आया इसका मतलब क्या हुआ कि यह टू के टेबल में नहीं आया इसलिए यह जो स्तारा है यह भी एक और नमबर है आईए हम एक बार फिट से समझते हैं कि और नमबर होतें क्या है इसको हम सोड़ी देर के लिए साइट पे कर देते हैं तो और नमबर्स क्या है बच्चो देखिए और नमबर्स वो होते हैं जो टू के मल्टिपल्स नहीं होते जो दो के पहाड़े में नहीं आते यदि हम गिंती के शुरुआत से देखिए कि कौन-कौन से नमबर और हैं तो देखिए एक, तीन, पांच, साथ, नो, ग्यारा, तेरा, पंदरा, स्तारा, उन्निस, इक्किस, तेईस, पच्चिस, स्ताइस, उनतिस, कतिस, तेनतिस इस प्रकार से यह सारे जो नमबर हैं, यह आगे बढ़ती जाएगी गिंती, यह सारे जो नमबर हैं, यह और नमबर हैं, यह सारे जो नमबर हैं, यह कैसे नमबर हैं, और नमबर हैं, यह 2 के मल्टिबल नहीं हैं, यह 2 के टेबल में नहीं आते, यह 2 से डिवाइड नहीं होते, यह सारे ही और नंबर कहलाते हैं ठीक है बच्चो अब इसका यूनिट प्लेस देखते हैं जान से देखें यहाँ पे इसका यूनिट प्लेस था 1, यहां इसका unit place था 3, यहां इसका unit place था 5, यहां 7, यहां unit place 9, यहां पर unit place यह होता न है unit place यह है 1 फिर इसका unit place 3 इसका unit place 5 7, 9 1, 3, 5 7, 9 क्या समझे, odd numbers जितने भी होंगे, उनके unit place पर हमेशा यही number आएगा 1, 3, 5, 7, 9 यही digit आएगा unit place पर ठीक है बच्चो ठीक है, odd numbers के बारे में क्या याद रखोगे, यह 2 के multiple नहीं होते, और इनके unit place पर 1, 3, 5, 7, 9 आता है मान लीजे, मैंने एक बड़ी संख्याली है 11,297 अब आपने बताना है यह odd है या नहीं पूरी number को हम कंचों में इतने तो कंचे नहीं ले आ सकते हैं तो क्या करना है हमने, सिरफ इसका unit place देखना है unit place क्या है, 7 7, 2 से multiple है, 7, 2 का multiple है नहीं है, 2 के table में 7 नहीं आता इसका मतलब, यह सारा ही odd number होगा ठीक है, दूसरा तरीका इसके unit place पे 7 है 1, 3, 5, 7, 9 यह कैसे number होते हैं odd numbers होते हैं, ठीक है बच्चों तो इस प्रकार से आप odd numbers देख सकते हैं, even number यदि आपने देखना हो तो उसके लिए आप मेरा even number वाला वीडियो जरूर देखेगा दो नवट